Welcome to MSS Paramedical Institute everyone. मैं आप आप लोगों को बताऊंगा सिलेबस एनाटॉमी और फिजियोलॉजी के बारे में। उससे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि हमारे इंस्टीट्यूट में बी एम एल टी और B N Y S, B P T, B pharma और बी एस सी नर्सिंग और जी एन एम का जो है ये कोर्स स्टार्ट हो चुका है। आप लोग इसमें भी एडमिशन ले सकते हैं। तो आइए हम क्लास को आगे बढ़ाते हैं और जानते हैं एनाटॉमी और फिजियोलॉजी का जो हमारा सिलेबस है, वो सिलेबस में हम लोग क्या-क्या जानेंगे, क्या-क्या पढ़ेंगे और कितने दिन का हमारा सिलेबस होगा, वो सारी चीज़ें हम लोग आज जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये हमारा एनाटॉमी और फिजियोलॉजी का सिलेबस है। तो हमारा फर्स्ट वीक का जो पहला क्लास होगा वो इंट्रोडक्शन बेस होगा कि हमारा क्या-क्या पढ़ना है, बुक्स कैसे उसमें रीड करना है और नोट्स कैसे बनाने हैं। तो ये सारी बातें हम लोग जानेंगे फर्स्ट क्लास में। और दूसरा जो हमारा एनाटॉमी और फिजियोलॉजी का जो लेक्चर होगा, ये दोनों हमारा इंट्रोडक्शन बेस होगा। उसी पहले वीक में हम लोग जानेंगे कि ह्यूमन बॉडी के कितने लेवल होंगे और उनका ऑर्गेनाइजेशन कैसे कैसे होता है। फिर से आगे हम लोग बढ़ेंगे characteristics and maintenance of life, ये हमारा नेक्स्ट चैप्टर होगा। अगला चैप्टर हमारा होगा होम्योस्टेसिस एंड फीडबैक। ये सारा चीज़ आप लोग नोट करेंगे अपने नोटबुक में। और उसके बाद से ये body cavities, membranes and eleven body and organs, जो हमारे बॉडी में जो ऑर्गन्स है और या ऑर्गन सिस्टम है, उन सब के बारे में हम लोग जानेंगे एक एक करके सारी डिटेल। डायग्नोस्टिक और इमेजिंग टेक्निक्स के बारे में भी हम जानेंगे। और माइक्रोस्कोप के जो प्रकार हैं, डिफरेंट टाइप्स ऑफ माइक्रोस्कोप, ये भी जानेंगे। और devices for studying the body, मतलब हमारे जो शरीर है उसको स्टडी करने के लिए क्या-क्या डिवाइस चाहिए, तो वो सारी चीज़ें हम लोग जानेंगे अपने अगले अगले चैप्टर में। तो हमारा जो वीक टू होगा, दूसरे हम लोग जो सेकेंड वीक में हम लोग स्टडी करेंगे वो इंट्रोडक्टरी केमिस्ट्री होगा। वो इंट्रोडक्शन कैसे किस चीज़ का होगा, वो एटम्स का होगा, मॉलिक्यूल्स के होंगे, जो हमारे बॉडी में एटम्स पाए जाते हैं। मतलब हम लोग बहुत ही जनरल चीज़ से स्टार्टिंग होगी, मतलब समझिए कि आप लोग स्टार्टिंग पीरियड से हम लोग शुरुआत कर रहे हैं, एकदम जिनको कुछ ना आता हो यहाँ से हम लोग क्लास स्टार्ट कर रहे हैं। और इम्पोर्टेंस क्या है मिनरल्स के वो जानेंगे, विटामिन्स कितने प्रकार के होते हैं और मिनरल को ट्रेस कैसे किया जाता है हमारे बॉडी में, तो ये सारी बातें हम लोग जानेंगे अपने सेकेंड वीक में। जो थर्ड वीक का हमारा क्लास होगा वो सेल एंड टिश्यू का होगा, कोशिका और ऊतक हिंदी में बोलेंगे इसको। जो हमारा सेकेंड वीक थर्ड वीक का क्लास होगा वो, तो पहला क्लास जो हमारा होगा वो सेल्स एंड टिश्यू पे आधारित होगा और फिर सर्कुलेटरी सिस्टम के बारे में हम लोग जानेंगे कि हमारे शरीर में जो ब्लड का प्रवाह है वो किन किन माध्यम से होके और किस किस बॉडी पार्ट से होके और क्या क्या उनका काम है, ये सारी बातें हम लोग जानेंगे। ये हमारा सर्कुलेटरी सिस्टम में जानेंगे। जो हमारा चौथे वीक का सिलेबस होगा वो एंडोक्राइन सिस्टम और डाइजेस्टिव सिस्टम। जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे तो ये हमारे एक महीने का यहाँ तक का सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा। फिर उसके बारे में हमारे देखिए इम्यून सिस्टम पढ़ेंगे पाँचवें वीक में, फिर मस्कुलर सिस्टम पढ़ेंगे। ये सारी चीज़ें आप लोग एक डायरी में नोट कर लीजिए कि इसमें से कोई अगर चीज़ आपका छूटता भी है तो आप जो है ऑफिस पे कंप्लेन करके और वो क्लास करवा सकते हैं। तो नेक्स्ट हम अपना चलते हैं वीक फाइव का हमारा यहाँ तक होगा। जो वीक सेवन में होगा हमारा सिक्स छठे सप्ताह में हम लोग पढ़ेंगे नर्वस सिस्टम और इंटीग्यूमेंट्री सिस्टम। तो इस पर थोड़ा कम फोकस रहता है, लेकिन फिर भी आपका इन दोनों का क्लास ज़्यादा होगा। इसमें हम लोग ज़्यादा पढ़ेंगे और इसमें थोड़ा कम लेस पढ़ेंगे। और हमारा जो सातवें वीक का चैप्टर होगा ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है, urinary system and respiratory system. ये दोनों जो है हमारा इम्पोर्टेंट है। तो हमारा जो सातवें सप्ताह का जो चलेगा वो ये चलेगा। और एक और बहुत ही इम्पोर्टेंट चैप्टर जो आएगा वो आठवें हफ्ते में हम लोग कवर करेंगे इसको, स्केलेटल सिस्टम और उसके जो जॉइंट्स है उनके बारे में पढ़ेंगे। तो हमारे बॉडी में जो कितने प्रकार के जॉइंट्स हैं उन सारी चीज़ों को अध्ययन करेंगे। जैसे एल्बो जॉइंट होता है और भी बहुत बहुत प्रकार की इसमें जॉइंट्स हैं बॉडी में हमारे स्केलेटन में, तो उन सारी चीज़ों के बारे में पढ़ेंगे। और बहुत ही अहम चैप्टर हो जाता है हमारा रिप्रोडक्टिव सिस्टम। वो दोनों प्रकार के होंगे, मेल और फीमेल। ये दोनों हमारा जो रिप्रोडक्टिव सिस्टम है ये बहुत ही अहम होने वाला है। और एनाटॉमी और फिजियोलॉजी का जो बहुत ही अहम चैप्टर है ये रिप्रोडक्टिव सिस्टम।
तो इस पे हमारा जो फोकस ज़्यादा होगा और सबसे ज़्यादा हमारा फोकस होगा नर्वस सिस्टम पे, रिप्रोडक्टिव सिस्टम, स्केलेटल सिस्टम, क्योंकि ये बेसिक सारी चीज़ें हैं। अगर इसको आदमी नहीं जानेगा, आप लोग नहीं जानेंगे तो जो जितने भी सवाल आते हैं और इसी सारी चीज़ों से आते हैं। रेस्पिरेटरी सिस्टम भी हमारा इम्पोर्टेंट चैप्टर है। वैसे देखा जाए तो सारी चीज़ें इम्पोर्टेंट है, लेकिन हमारे जो स्पेशल कुछ सवाल आते हैं इन सारी चीज़ों से आते हैं होके। तो आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद। अगर वीडियो अच्छा लगे तो आप लाइक कीजिए और शेयर भी कर सकते हैं अगर आपके यहाँ शेयर का ऑप्शन आता हो। अभी तो ये पेड वीडियो है, जब हमारा ये वीडियो फ्री साइट पे चली जाएगी तो आप लोग इसको जो है लाइक भी कीजिए और शेयर भी कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। MSS Paramedical Institute के नाम से है ये चैनल। Thank you.